Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, CDSL Central Depository Services India Limited की ओर से दिसंबर क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है जो कि हम लोग कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। और गाइस हम लोग पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। नंबर्स की बात करें तो लैक्स में दिए गए हैं। इनकम है 235.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 230 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 160.8 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, ईयर ऑन ईयर में दोनों के इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 89.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 84.4 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 60.9 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया इनकम के अकॉर्डिंग, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 146 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 145 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 99.9 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है, लेकिन नेट प्रॉफिट 107.84 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 108.9 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 74.7 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में गिरावट है क्योंकि टैक्सेस ज़्यादा पे करना पड़ा है, 37.5 करोड़ का पिछले क्वार्टर से ज़्यादा पे करना पड़ा, जिसके कारण प्रॉफिट में फॉल हुआ, लेकिन ईयर ऑन ईयर के प्रॉफिट में इंक्रीज किया है। ईपीएस की बात करें 10.28 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। Segment wise depository activity, data entry and storage और रिपोजिटरी, इन तीनों से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, जो कि रेवेन्यू तो अच्छी ग्रोथ है बट टैक्सेस और एक्सपेंसेस ज़्यादा होने के कारण प्रॉफिट में गिरावट आई है क्वार्टर ऑन क्वार्टर का। अगर हम स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम है 185.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 181 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 132.9 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 69.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 65 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 49.7 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year की एक्सपेंसेस भी इंक्रीज है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत ज़्यादा हुआ है, जिसके कारण ऑपरेटिंग प्रॉफिट 116 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 116 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 83 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है 5 लैक्स का, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 85.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 87.9 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 62.7 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस 8.2 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट एवरेज है, क्योंकि इनकम तो अच्छी ग्रोथ हो रहा है बट एक्सपेंसेस ज़्यादा होने के कारण और टैक्सेस ज़्यादा पे करने के कारण क्वार्टर ऑन क्वार्टर की प्रॉफिट में डाउन हो रही है। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट कमेंट बॉक्स में पूछे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.